Hello everyone, Institute of Mathematical Analysis में आप सभी का स्वागत है। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको diameter पे एक थ्योरम बताया था और आज हम एक अलग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, bounded and unbounded metric space. तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है Bounded और Unbounded Metric Space. इन दोनों के डेफिनेशन के बारे में आज हम बहुत ही डिटेल में चर्चा करेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को, जो कि है Bounded और Unbounded Metric Space. तो सबसे पहले अगर हम इस डेफिनेशन को ध्यान ना दें, अगर हम नॉर्मल एक सेट लें, मान लेते हैं ये कोई सेट है एस, इस सेट एस को हम Bounded कब कहेंगे? ये कोई सेट है, मान लेते हैं ये कोई नॉन एम्प्टी सेट है, ये एक नॉन एम्प्टी सेट है। अब इस नॉन एम्प्टी सेट को हम Bounded कब कहेंगे? देखिए, कोई भी नॉन एम्प्टी सेट Bounded तब होता है जब उसका अपर बाउंड और लोअर बाउंड एग्जिस्ट करता है। तो आखिर ये बात आएगा कि ये अपर बाउंड और लोअर बाउंड क्या है। तो अगर मैं इसे एक्सप्लेन करूं, जैसे एस कोई नॉन एम्प्टी सेट है तो जाहिर सी बात है इसमें एलिमेंट्स होंगे, कोई ना कोई एलिमेंट तो होगा ही होगा, एटलीस्ट एक एलिमेंट होगा। तो अगर कोई ऐसा रियल नंबर हमें एम मिल जाता है जो कि इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, कोई ऐसा रियल नंबर स्मॉल एम हमें मिल जाता है जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, ये कौन सी प्रॉपर्टी है? M is less than equal to x, यानी एम जो है वो एक्स से या तो छोटा हो या तो बराबर हो जाए for all x belongs to S. यानी कहने का मतलब ये है कि जो एम है वो एक्स, एक्स क्या है, एक्स एस का कोई भी मेंबर है, तो M x, sorry, M S के हर एक मेंबर से या तो छोटा हो या ज़्यादा से ज़्यादा बराबर हो, तो इस एम को हम क्या कहेंगे, ये एम जो है ये हो जाएगा लोअर बाउंड, ये क्या हो जाएगा लोअर बाउंड। और अपर बाउंड क्या होता है, अपर बाउंड में इसका जस्ट उल्टा होता है। अगर हमें कोई ऐसा कैपिटल एम मिल जाए जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, यानी एस का हर एक मेंबर या तो कैपिटल एम से छोटा हो जाए या ज़्यादा से ज़्यादा बराबर हो जाए, तो इस कैपिटल एम को हम क्या कहेंगे, इसमें हम कहेंगे ये अपर बाउंड है एस का। तो अगर एस को Bounded होना है तो हमें क्या मिलना चाहिए, एटलीस्ट एक लोअर बाउंड मिलना चाहिए और एटलीस्ट एक अपर बाउंड मिलना चाहिए। अब अगर हमें एक लोअर बाउंड मिल गया तो जितने भी रियल नंबर एम से छोटे हो जाएंगे, स्मॉल एम से जितने भी रियल नंबर छोटे हो जाएंगे वो सारे के सारे एस के लोअर बाउंड बन जाएंगे। और अगर कैपिटल एम हमें ऐसा मिल गया जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है, यानी एम क्या है, कोई एक अपर बाउंड मिल गया, तो जितने भी रियल नंबर कैपिटल एम से बड़े हो जाएंगे वो सारे के सारे अपर बाउंड हो जाएंगे इस सेट एस के। तो ओवरऑल हमारे पास प्रॉपर्टी कौन सी होनी चाहिए, प्रॉपर्टी हमारे पास ये होनी चाहिए m less than equal to x less than equal to capital M for all x belongs to S. अगर हम इन दोनों प्रॉपर्टी को कंबाइन कर दें तो हमारे पास ये प्रॉपर्टी आ रहा है। तो अगर ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होता है तो हम कहते हैं कि ये जो सेट एस है ये Bounded है। अदरवाइज अगर ऐसा हमें नहीं मिल पा रहा है तो हम कह देंगे कि ये जो सेट एस है वो Bounded नहीं है। ध्यान रखिएगा एस क्या है, कोई नॉन एम्प्टी सेट है, ठीक है। तो अब देखिए, अब यहाँ पे बात हो रही है Metric space की। सबसे पहले हमें जानना है कि ये bounded metric space क्या होता है। तो अगर हमें bounded metric space के बारे में जानना है तो सबसे पहले तो हमारे पास metric space होना चाहिए, फिर हम कहेंगे कि वो Bounded है या Unbounded है। तो सबसे पहले हमारा बेसिक रिक्वायरमेंट जो है वो है कि एक metric space का। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है let X D be a metric space. तो एक्स डी हमारा क्या है, कोई metric space है। अब इस बात को समझिएगा, एक्स डी हमारा metric space है, तो metric space अगर ये एक्स डी बना रहा है, ये जो डी है ये एक्स पे metric है, तो ये चार प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा। कौन कौन सी प्रॉपर्टी? पहली है नॉन निगेटिव कंडीशन, दूसरी nullcondition, तीसरी symmetric प्रॉपर्टी और चौथी ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी। ये चारों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा ये डी। तो अगर हम पहली प्रॉपर्टी पे ध्यान दें तो पहला प्रॉपर्टी क्या कहता है कि ये जो डी एक्स वाई हो जाएगा ये greater than equal to zero होगा for all x y belongs to capital X, ये होगा। तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर इसे हम ध्यान से देखें तो ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है अगर इसे हम उल्टा करके लिखें तो ये बताएगा zero is less than equal to d x y for all x y belongs to capital X. तो अगर हमने क्या किया, इस जीरो को, अ, लेफ्ट हैंड साइड में लिख दिया और डी एक्स वाई को राइट हैंड साइड में लिख दिया और साइन को पलट दिया, तो ओवरऑल यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, बस थोड़ा रीअरेंज करके मैंने लिख दिया है। तो zero is less than equal to d x y for all x y belongs to X, यानी कहने का मतलब ये है कि ये जो डी एक्स वाई है इसकी वैल्यू या तो ज़ीरो से बड़ी होगी या ज़्यादा से ज़्यादा ज़ीरो के बराबर हो सकती है, वो ज़ीरो से छोटी कभी नहीं हो सकती है। तो ओवरऑल अगर हम इस कंडीशन को देखें और इस कंडीशन को देखें तो हमें पता क्या चल रहा है, हमें पता ये चल रहा है कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे s का जो लोअर बाउंड था वो क्या था, स्मॉल एम था, और यहाँ पे x का जो लोअर बाउंड हो जा रहा है ये ज़ीरो हो जा रहा है, यानी ये क्या हुआ, लोअर बाउंड हो जा रहा है, lower bound, lower bound x का। X भी एक नॉन एम्प्टी सेट है, क्योंकि metric space अगर हम डिफाइन करते हैं तो उस पर भी हम कंडीशन लगाते हैं कि let x be a non empty set, यानी ये जो x है ये अंडरस्टूड है कि ये एक नॉन एम्प्टी सेट है, क्योंकि हमने लिख दिया है कि एक्स डी कोई metric space है। और अगर आप metric space का डेफिनेशन देखेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि एक्स भी एक, एक्स क्या है, एक नॉन एम्प्टी सेट है।
तो यहाँ पे अगर हम इसे और इसे कंपेयर कर दें, जैसे इसे हम स्मॉल एम को कहते हैं कि ये लोअर बाउंड है, यहाँ पे हम जीरो को कह देंगे कि ये लोअर बाउंड है। तो लोअर बाउंड तो हमारा मिल ही गया। कोई भी Metric space है उसमें जो metric होगा वो नॉन नेगेटिव कंडीशन तो सेटिस्फाई करेगा ही करेगा, और अगर नॉन नेगेटिव कंडीशन वो सेटिस्फाई कर रहा है तो ये तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जो जीरो है ये इस एक्स का लोअर बाउंड बनेगा। तो हमें क्या मिल गया, लोअर बाउंड तो मिल गया। अब हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, देखिए हमें जैसे सेट को बाउंडेड कहना था तो हमारे पास क्या होना चाहिए, लोअर बाउंड मिलना चाहिए और अपर बाउंड मिलना चाहिए। तो लोअर बाउंड क्या हो रहा है, लोअर बाउंड हमें इस एक्स का मिल रहा है। अब हमारा रिक्वायरमेंट क्या है, अगर हमें अपर बाउंड मिल जाएगा तो हम कह देंगे कि ये जो, अ, Metric space है वो बाउंडेड है, अदरवाइज अनबाउंडेड है। तो यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, if there exist a positive real number k, अगर कोई हमें पॉजिटिव, अब देखिए पॉजिटिव क्यों लिया गया है, पॉजिटिव इसलिए लिया गया है कि अगर डी एक्स वाई की जो वैल्यू है वो या तो जीरो होगा या तो जीरो से बड़ा होगा, क्योंकि डी एक्स वाई क्या है, distance between x and y, तो एक्स और वाई के बीच का डिस्टेंस या तो जीरो हो जाएगा या तो पॉजिटिव ही होगा, निगेटिव तो हो नहीं सकता। डिस्टेंस है, डिस्टेंस फंक्शन है तो डिस्टेंस तो भाई कभी निगेटिव ही नहीं होता है। तो डी एक्स वाई की जो वैल्यू है या तो वो जीरो होगी या तो वो पॉजिटिव होगी। तो अगर जीरो हो गया तो ऑब्वियस सी बात है उसको लोअर बाउंड मिल जाएगा, लेकिन अगर जीरो नहीं हुआ, जीरो अगर नहीं हुआ तो उसकी वैल्यू कुछ पॉजिटिव ही होगी, और अगर पॉजिटिव होगी तो इसलिए हम ले रहे हैं कि अगर हमें मिलता है if there exist a positive real number, कोई हमें पॉजिटिव रियल नंबर अगर मिलता है, कौन सा रियल नंबर है, के हम सपोज कर लेते हैं, जो कौन सी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, such that d x y is less than equal to k for all x y belongs to x, यानी डी एक्स वाई अगर के से या तो छोटा हो या ज़्यादा से ज़्यादा बराबर हो जाए for all x y belongs to x, तो हम कह देंगे कि ये जो एक्स डी है ये क्या है, Bounded Metric Space है। और अगर ऐसा कंडीशन हमें नहीं मिल पाता है किसी भी के के लिए तो हम कह देंगे कि ये जो Metric space एक्स डी है ये Unbounded Metric Space है। तो ये है डेफिनेशन बाउंडेड और Unbounded Metric Space का। तो जैसा कि, अ, यहाँ पे आप देख सकते हैं जीरो इसका लोअर बाउंड मिल गया। अगर इस कंडीशन और इस कंडीशन को मान लेते हैं कि Metric space हमारा बाउंडेड है, तो इस कंडीशन और इस कंडीशन को अगर हम कंबाइन कर दें तो हमारे पास आ क्या जाएगा, ये आ जाएगा d x y zero is less than equal to d x y less than equal to k। और इस कंडीशन और इस कंडीशन को अगर हम मैच करें तो देखिए एक, एक तरह का सेम इक्वेशन टाइप का दिख रहा है ये। तो यही, अ, बेसिक डिफरेंस, मतलब कि यही डेफिनेशन होती है Bounded Metric Space की कि, अ, अगर d x, d x y तो ऑब्वियस है कि ये तो जीरो होगा या जीरो से बड़ा ही होगा, तो लोअर बाउंड तो हमारा ऑब्वियस है। लोअर बाउंड की हमें चर्चा ही नहीं करनी है क्योंकि लोअर बाउंड तो ऑब्वियसली मिल रहा है, क्योंकि एक्स डी मैंने Metric space माना हुआ है और Metric space की जो पहली प्रॉपर्टी होती है नॉन नेगेटिव कंडीशन, वो ये दे दे रहा है कि जीरो जो है वो लोअर बाउंड है।
अब बात आती है अपर बाउंड की, तो अगर हमें कोई ऐसा पॉजिटिव रियल नंबर के मिलता है जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, क्योंकि लोअर बाउंड तो ऑलरेडी है, किसी सेट को Bounded होना है तो उसके पास लोअर बाउंड और अपर बाउंड दोनों होने चाहिए, तो लोअर बाउंड तो हमें मिल ही रहा है, चाहे वो, अ, कैसा भी metric space हो, भाई metric space है तो उसमें जाहिर सी बात है जीरो लोअर बाउंड होगा ही होगा। तो अगर अपर बाउंड हमें मिलता है तो हम कह देंगे कि वो metric space Bounded है, और अगर नहीं मिलता है तो हम कह देंगे metric space Unbounded है। तो ये डेफिनेशन है Bounded और Unbounded Metric Space की। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मैंने आपको बताया था discrete Metric Space के बारे में, तो अगर मैं इसका एग्जांपल लूँ discrete metric space, discrete metric space में क्या होता था, मान लेते हैं कि ये जो एक्स डी है ये discrete Metric Space है, discrete Metric Space. तो discrete Metric Space है, तो ये जो डी है ये किस तरह से डिफाइन होगा, ये डी डिफाइन होगा d x y is equal to one if x is not equal to y and zero if x is equal to y. तो यानी जो डी एक्स वाई है इसकी वैल्यू या तो ज़ीरो होगी या तो वन होगी, ठीक है। ज़ीरो कब होगा, जब x is equal to y हो जाए, यानी ये दोनों जो पॉइंट है ये दोनों सेम हो जाए। और, अ, वन कब होगा, जब ये दोनों पॉइंट डिफरेंट हो जाए, यानी x is not equal to y। तो हमारा ये जो discrete Metric Space है ये एक Bounded Metric Space होता है। अब क्यों Bounded Metric Space होता है, तो यहाँ पे आप ले लीजिए k की वैल्यू, k की वैल्यू आप वन ही ले लीजिए। तो अगर आप k की वैल्यू वन लेंगे तो ये जो डी एक्स वाई है, d x y is less than equal to one for all x y belongs to x. अब देखिए ये कंडीशन यहाँ पे मैंने कुछ नहीं किया है, k की वैल्यू बस वन पुट कर दिया है। तो ये कंडीशन देखिए हमेशा सेटिस्फाई होगा, क्योंकि डी एक्स वाई की दो ही वैल्यू हो सकती है, या तो जीरो या तो वन। तो जीरो अगर डी एक्स वाई की वैल्यू जीरो हो जाती है तो जीरो वन से छोटा है, ये कंडीशन सेटिस्फाई होगा। तो ओवरऑल बस यही दो कंडीशन आ सकता है, यही दो कंडीशन ही आ सकता है। डी एक्स वाई की वैल्यू या तो जीरो हो सकती है या तो वन हो सकती है। तो zero is less than equal to one ये भी कंडीशन ट्रू है, और one is less than equal to one ये भी कंडीशन ट्रू है। तो overall d x y is less than equal to one for all x y belongs to x, ये भी कंडीशन ट्रू है। तब तो इससे हमें पता क्या चल रहा है, इससे हमें पता चल रहा है कि ये जो discrete Metric Space है ये एक Bounded Metric Space है। लेकिन अगर हम बात करें usual Metric Space की तो वो एक Unbounded Metric Space है। अगर हम usual Metric Space के बारे में बात करें जैसे मान लेते हैं कि ये एक्स डी क्या है, usual Metric space है, usual Metric Space है। तो usual Metric Space हमेशा Unbounded Metric Space होता है। एक्स ना लेके हम यहाँ पे आर ले लेते हैं, set of all real number. तो आर डी क्या है, एक usual Metric Space है। इसमें जो डी एक्स वाई है वो किस तरह से, अ, फॉर्म होता है, mod of x minus y for all x y belongs to R, ये इस तरह से डिफाइन होता है। तो ये जो है usual Metric Space, ये एक Unbounded Metric Space है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो डी एक्स वाई है is less than equal to k नहीं हो पाता। हमें कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर के नहीं मिलता है जो हर एक एक्स वाई के लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई करे। अब अगर आपको ये समझना है कि ये अनबाउंडेड कैसे हो रहा है तो आप इसे डायग्रामेटिकली ज़्यादा अच्छी तरह से समझ सकते हैं, क्योंकि अगर mod of x minus y क्या होता है, mod of x minus y बताता है distance between x and y, यानी अगर यहाँ पे कहीं एक्स हुआ, यहाँ पे कहीं वाई हुआ, तो ये जो डिस्टेंस है यही बता रहा है डी एक्स वाई, यही डी एक्स वाई बता रहा है। ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर हम k की वैल्यू कुछ भी ले लेते हैं, जैसे अगर हम k की वैल्यू फिक्स करना चाहें, देखिए एक चीज़ तो क्लियर है, zero is less than equal to d x y, ये तो हर एक Metric Space में होता है, तो लोअर बाउंड तो ऑब्वियस हमें मिल रहा है। लेकिन अगर हमें अपर बाउंड चाहिए तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, तभी हम कहेंगे कि वो जो Metric Space है वो Bounded Metric Space है, अदरवाइज अनबाउंडेड है। तो अगर मान लेते हैं k की वैल्यू, k की वैल्यू हम वन मान लेते हैं, तो k की वैल्यू अगर हम वन मान लें तो हम, अ, x की वैल्यू हम ले लेते हैं ज़ीरो और y की वैल्यू हम ले लेते हैं, अ, टू ले लेते हैं। तो x की वैल्यू ज़ीरो और y की वैल्यू टू, तो mod of x minus y क्या आ जाएगा, mod of x minus y आ जाएगा mod of zero minus two यानी two, distance between x and y. तो यहाँ पे अगर जीरो लेंगे, यहाँ पे अगर टू लेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगा डी एक्स वाई की, टू आ जाएगा, टू यूनिट आ जाएगा। और जो टू है वो less than equal to one नहीं है, यानी डी एक्स वाई जो है वो less than equal to one नहीं है। अब के की वैल्यू अगर हम टू कर देते हैं और वाई की वैल्यू अगर हम थ्री कर देते हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे mod of x minus y क्या, क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और ये भी less than equal to two नहीं है। तो अगर k की वैल्यू हम क्या करें, बढ़ाते चलें, मान लेते हैं हंड्रेड कर देते हैं, तो k की वैल्यू अगर हम हंड्रेड कर देते हैं तो x की वैल्यू अगर हम फिक्स करके y की वैल्यू अगर हम हंड्रेड एंड वन कर दें, क्योंकि हर एक पेयर के लिए, हर एक पेयर के लिए for all x y belongs to x के लिए होना चाहिए, तो हर एक एक्स वाई के लिए, क्योंकि रियल नंबर लाइन में इनफाइनाइटली मैनी रियल नंबर्स हैं, तो यहाँ पे अगर हम वन हंड्रेड वन कर दें तो mod of x minus y क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, अ, वन हंड्रेड वन आ जाएगा, और ये लेस देन इक्वल टू हंड्रेड नहीं होगा, तो ये भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। तो ओवरऑल कोई भी अगर हम k लें, हम y की वैल्यू k से अधिक ले सकते हैं, और जैसे ही हम y की वैल्यू k से अधिक ले लिए तो d x y is less than equal to k ये सेटिस्फाई ही नहीं करेगा, क्योंकि ये जो मॉड ऑफ डी, ये जो डी एक्स वाई है ये mod of x minus y के बराबर है, और ये जो मॉड एक्स माइनस वाई आएगा ये हमेशा के से बड़ा आ जाएगा। तो यहाँ पे आना क्या चाहिए, लेस देन इक्वल टू के आना चाहिए, लेकिन आ क्या रहा है, के से बड़ा आ रहा है। तो इसलिए हमें, हमें क्या पता चल रहा है कि ये जो कंडीशन है, ये कंडीशन जो है ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है usual Metric Space में, और इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो usual Metric Space है ये एक Unbounded Metric Space है। तो ये था, अ, अनबाउंडेड और Bounded Metric Space का एक एक एग्जाम्पल। तो होप आप लोग को लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम, अ, Bounded Metric Space का एक एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, और आमतौर पर जहां भी metric space पढ़ाया जाता है, जिस, जिस भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है, उसमें वो क्वेश्चन ज़रूर आता है। तो नेक्स्ट लेक्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day.